जय हिंद दोस्तों, विश्व के सबसे बड़े ग्लिच के बारे में बात किया जा रहा है। इंटरनेट पे लगभग 80 करोड़ इंडियन का Data leak हो चुका है। मैं उम्मीद करता हूं कि अभी तक सभी लोगों को ये जानकारी मिल चुकी होगी और ये इंफॉर्मेशन जो है अमेरिकन साइबर इंटेलिजेंस के द्वारा बताया गया है कि इंडियन इक्यासी दशमलव पांच करोड़ लोगों का जो है Adhar card से Data leak हो गया है और Dark web पे जो है इसको सेल किया जा रहा, मात्र अस्सी हजार डॉलर में इसको बेचा जा रहा है। अस्सी हजार डॉलर दो, इक्यासी करोड़ लोगों का डाटा ले जाओ, जिसमें आपका Adhar card, पैन कार्ड, आपका date of birth, mobile number, Aadhaar card पे तो आपका सारा डाटा लगभग है, सारा चीज को सेल किया जा रहा है। जिसको लेना है ले लो और जिसका जैसे इस्तेमाल करना है करो अपना। तो बहुत लोगों को ये जानकारी नहीं हो पा रहा है कि Dark web होता क्या है, तो इसी के बारे में स्पेशली हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। और ये जो आप लोगों को Data leak हुआ है इससे कितना हानि पहुंच सकती है एक नॉर्मल इंसान को, इसके बारे में समझने वाले हैं। और साथ साथ इस ये कितना सच्चाई है, वाकई में ये सही है या गलत है, इसका भी पुष्टि हुआ कि नहीं, इसके बारे में भी समझने वाले हैं। Indian council of medical research के द्वारा कोविड 19 के लिए सभी का रजिस्ट्रेशन हुआ। जो व्यक्ति कोविड 19 का टीका लिया था उन्होंने आईसीएमआर में जो है अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था और उस रजिस्ट्रेशन के तहत जो है आपका पूरा ऑथेंटिकेशन लिया गया था, मतलब कहीं ना कहीं Adhar card से लिंक था और यहीं से जो है आपका Data glitch हुआ है। P W N double zero ये आईडी है, जिस आईडी के द्वारा जो है Dark web पे ये सारे डाटा को बेचा जा रहा है। और, और ये जो Data leak हुआ है ये इंडियन साइबर एजेंसी को पहले पता नहीं थी, पहले अमेरिकन साइबर एजेंसी के द्वारा जो है ये इन्फॉर्मेशन दिया गया इंडिया Indian cyber agency को। अब जो है इंडिया साइबर एजेंसी जो है इसकी छानबीन कर रही है, पुष्टि कर रही है कि वाकई में सही है या गलत है। तो अभी तक जो है इसका कोई अभी जांच पड़ताल का रिजल्ट नहीं आया है कि ये सही है या गलत है, ठीक है। तो अभी भी ये जो है विचाराधीन है, कब तक इसका रिजल्ट आता है देखते हैं। भारत सरकार जो है कहीं ना कहीं अपने सारे एजेंसियों को इसमें लगा के रखा है कि जांच करे कहाँ से Data leak हुआ है, कैसे हुआ है। तो अभी तक ये जो है अभी जांच में चल रहा, अंडर ऑब्जर्वेशन ही है। जांच कंप्लीट नहीं होगा तब तक ये पता नहीं चलेगा कि ये डाटा जो है किस वजह से लीक हुआ और ये जो है कौन लीक किया। अभी तो सिर्फ एक यूजर आईडी मिल रहा P W N double zero one, लेकिन वाकई में ये बंदा है कौन, लोगों का गिरोह है, क्या ये इंडियन है या कहाँ का है, ये सारा कुछ पता चल जाएगा जब इसका अच्छे से जांच पड़ताल हो। अब ये Dark web kya hai, बहुत लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं है, तो थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग समझते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे कि इसका इंपैक्ट जो है क्या पड़ सकता है नॉर्मल आदमी की जिंदगी पे। ये जो Dark web होता है, सबसे पहले वेब के बारे में बात करें तो इंटरनेट पे जो भी आप काम करते हैं, जिस लेवल की वेबसाइट पे, जिस लेवल के इंटरनेट पे आप वर्क करते हैं, वो सारा कुछ वेब के माध्यम से ही होता है। मतलब कि कैटेगराइज किया गया है कि आप जैसे कि एक नॉर्मल वेबसाइट चला रहे हैं तो आप किस वेब में काम करेंगे, आप किसी हाई लेवल के सिक्योरिटी काम कर रहे हैं किस वेब में जाके काम करेंगे। तो मतलब कि एक होता है कि एक समंदर हो गया, समंदर एक वेब हो गया, और समंदर में ही जो है आपको बांटा गया है कि ये प्रशांत महासागर है, अटलांटिक महासागर है, इस तरह से जो है तीन तरह से वेब को बांटा गया है और उसी में जो है ज्यादातर काम किया जाता है। तो तीन तरह का वेब क्या क्या है, पहला तो सरफेस वेब है, उसके बाद डीप वेब है और उसके बाद third and last dark web पड़ता है। तो सरफेस वेब क्या होता है? सरफेस वेब में नॉर्मली आप काम करते हो, जैसे कि यूट्यूब चलाते हो, फेसबुक चलाते हो, इंस्टाग्राम चलाते हो, नॉर्मली कोई हल्का फुल्का वेबसाइट हो गया, जैसे आप लोग ऑनलाइन फॉर्म वगैरह भरते हो, ये सारे वेबसाइट जो है आपको सरफेस वेब में देखने को मिलते हैं। मतलब कि इसमें आपको दूर दूर तक कोई भी जो है इस तरह का इलीगल धंधा वगैरह नहीं होता है। अब दूसरा हो गया आपका डीप वेब। डीप वेब जैसे कि इसमें सिक्योरिटी से रिलेटेड आपका काम होता है, जितना भी आपको प्राइवेसी से रिलेटेड बातें बताई जाती है ना, जैसे बैंकिंग हो गया, कोई प्राइवेट वेबसाइट हो गया, प्राइवेट प्रॉपर्टीज हो गया, गवर्नमेंट कोई एजेंसी की वेबसाइट हो गया, ये सारा जो है स्पेशली आप लोग रिलेट कर सकते हो बैंकिंग। तो बैंकिंग वाला जितना काम है इसमें थोड़ा सा हाई लेवल की सिक्योरिटी दिखा जाता है, वो ओटीपी वगैरह की डिमांड की जाती है हर स्टेप पे। तो ये जो होता है डीप वेब के अंदर में आता है। तो डीप वेब का जाल जो होता है इसमें ये सारे काम किए जाते हैं सिक्योरिटी से रिलेटेड। अब इसके बाद जो लास्ट वाला है वही Dark web है, और यहीं पे जो है आपको इलीगल धंधे देखे जाते हैं, इलीगल डीलिंग किया जाता है। और ये समझ लो कि प्रशांत महासागर है, ये अथाह है। जो Dark web है ये समझ लो कि प्रशांत महासागर है, इसकी गहराई आपको पता नहीं चल पाएगी कितनी है। इसी में जो है सारा इलीगल धंधे किए जाते हैं और इसमें जो है नॉर्मल लोग एक्सेस आसानी से नहीं कर पाते। जो है जो भी यूजर रहते हैं उनका आईपी एड्रेस छुपा रहता है, जिसकी वजह से पता नहीं चल पाता है कि ये बंदे कहाँ के हैं। इसलिए जो है इसमें सारे इलीगल धंधे वगैरह किए जाते हैं, इसको जो है आसानी से कोई एक्सेस नहीं कर सकता है। तो इसी Dark web में जो है ये जो Data leak हुआ है इक्यासी करोड़ लोगों का, इसमें डील किया जा रहा है। ये नॉर्मली रेंडमली पोस्ट किया गया था। ये तीन तरह का जो है आपको वेब देखने को मिलता है। अब देखिए बात करें तो इसका इंपैक्ट क्या पड़ने वाला है, यदि आपका Data leak हुआ है तो इससे क्या-क्या प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले देखिए आपका Adhar card का डिटेल्स है, तो Adhar card में आपका बहुत सारा डिटेल्स निकल गया, आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपका मोबाइल नंबर हो गया, आप सबसे बड़ी चीज आपका एड्रेस वगैरह पता चल गया। मतलब कि इंडिविजुअली लोग जो हैं, स्पेसिफाइड लोग जो हैं, किस एरिया क्षेत्र से हैं, ये चीजें पता चल गया। तो इसका अगर कोई इस्तेमाल करना चाहे, जैसे मान लेते हैं कि बिहार में कितने लोग हैं, कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं, इसके बारे में जानकारी करना होगा तो तुरंत उस डाटा से पता चल जाएगा। जो इक्यासी करोड़ Data leak हुआ है तो किसी भी स्पेसिफाइड जगह पे कितने सारे लोग हैं, क्या है, कैसे है, सब कुछ आराम से पता किया जा सकता है। सारी चीजें हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि कहीं भी इंडिया के किसी भी स्पेसिफाइड जगह से कोई भी डाटा निकालना हो, कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं, कितने एज ग्रुप के लोग हैं, कितने बच्चे हैं, कितने क्या करते हैं, ये सारा कुछ जो है वहां से निकाला जा सकता है इस डाटा के तहत। तो ये डाटा से ये आपको नुकसान देखने को मिल सकती है और इसका इस्तेमाल कहीं भी किया जा सकता है। ये सारी चीजें हैं। बाकी इसके अलावा तो तमाम तरह के यूज इसका हो सकता है। अगर आप थोड़ा सा दिमाग पे जोर देके सोचोगे तो आप इस चीज को समझ जाओगे कि इस्तेमाल इसका कहाँ कहाँ हो सकता है। अभी जो है भारतीय साइबर एजेंसी सब लगी हुई है कि वाकई में ये कहाँ से ग्लिच हुआ है, कैसे हुआ है। तो बहुत जल्द जो है इससे कोई ना कोई पॉजिटिव रिजल्ट निकल के आएगा और ये भी सुनने में मिलेगा हम लोगों को इन फ्यूचर कि इस पे जो है कमांड कर लिया गया है, जो भी Data leak हुआ था उसको रिकवरी कर लिया गया है। तो देखिए कब तक ये न्यूज आता है, हम लोग भी उसी के इंतजार में हैं।